कि दिल्ली पर पूरी तरह क्रांतिकारियों का अधिकार था सम्राट बहादुर्शा जफर बेगम जीनत महल सेनपती बख्त खाम और कुछ अन्य मेताओं की सलाह से शासन का काम चल रहा था लेकिन दूसरी तरफ दिल्ली के बाहर कंपनी सरकार की सेना का भारी जमार था वो दिल्ली पर दुबारा अधिकार करने की पूरी कोशिश कर रहे थे पर क्रांतिकारी सेनाई उन्हें लगातार पीछे भेज रही थी दिल्ली पर अधिकार करने के लिए कंपनी की सेना को पाँच दलों में बाटा था प्रधान सेनापती विल्सन के नित्रत्व में पहले तीन दलों ने कश्मीरी गेट से प्रवेश करने की तैयारी की चौथा दल लेकर मेजर वीड काबुली दर्वाजे पर पहुँचा और सबजी मंडी की तरब से बढ़ने की योजना बनाई आखिर 14 सितंबर 1857 को सूर्यो दै होते ही जर्नल निकलसन कश्मीरी गेट के पास दिवार की और बढ़ा तभी इधर से क्रांतिकारियों ने गोले बरसाने शुरू कर दिए दिवार के नीचे अंग्रेजों की सेना भारी संख्या में मारी गई लेकिन जर्नल निकलसन ने इसकी परवा नहीं की एक जगा दिवार कुछ तूट चुकी थी निकलसन ने वहाँ पर सीड़ी लगवा दी वो दिवार कूत कर शहर के अंदर जाना चाहता था आखिर निकलसन गोलों और गोलियों की परवा न करता हुआ दीवार पर चड़ गया और शहर के भीतर जा पहुंचा उसके बाद तो भारी संख्या में अंग्रेज सेने अंदर पहुंच गया कश्मिरी गेट पर घमासान लड़ाई शुरू हो गई आखिर अंग्रेज सेनिकों ने कश्मिरी गेट का एक हिस्सा उड़ा दिया इससे कर्नल कैंक बेल भी अपनी सेना लेकर शहर के अंदर आ गया सबजी मंडी के पास क्रांतिकारी सेना ने मेजर रीट की सेना का मुकाबला किया वहां भी घमासान लड़ाई हुई कर्नल कैंप बेल की सेना जामा मस्जिद की ओर बढ़ी मस्जिद में उस समय कई हजार मुसलमान जमा थे उन्हें पता चल गया कि अंग्रेज मस्जद उड़ाना चाहते हैं वो सब अपनी तलवारे लिए मुकाबले के लिए निकल पड़े अंग्रेजे में उन पर गोलियां चलाई काफी लोग मारे गए पर इस से उनका होसला नहीं चूटा इतिहासकार लिखते हैं कि मुसलमानों ने जिस खुर्पी से आक्रमन किया उससे कंपनी के बंदूग भरी सिपाही खबरा दे उन्हें दुबारा बंदूगे भरने का मौका है नहीं मिला करनल केम्प बेल भी खायल हो गया दिल्ली में हुए 14 सितंबर के संग्राम के बारे में अंग्रेज लेखक मानते हैं कि सन 57 की क्रांटी का ये सबसे भयंकर संग्राम था उस दिन कंपनी के 66 अफसर और 1104 सिपाही मारे गए जबकि करीब 1500 क्रांटीकारी शहीद हुए थे पंद्रा से 24 सितंबर तक दिल्ली की चप्पा चप्पा भूमी पर क्रांटीकारियों ने अंग्रेजों से संग्ष किया इसके बाद दिल्ली का तीन चौथाई शहर अंग्रेजों के कबजे में आ गया जगा जगा एमार्तों पर फिर से ब्रिटिश छंडा लहराने लगा उधर 19 सितंबर की राद सेनपती बख्त खां समराथ बहादुशा जफर से मिला उसने बाश्या की हिम्मद बंधाई और कहा तू दिल्ली हाथ से निकल जाने पर भी अभी हमारा कुछ नहीं बिगड़ा ह तमाम मुल्क में आग लगी हुई है कि आप अंग्रेजों से हार मत मानिये आप मेरे साथ दिल्ली से निकल चलिए आखरी जीत हमारी होगी टीक है बहादूर तुम कल सबेरे हमें मिलो उधर बख्त खांग गया और इधर इलाही बख्ष बाश्या के पास आया इलाही बख्ष बाश्या का सम्धी था परन्तु धन के लोप में अंग्रेजों से मिलकर बाश्या को दिल्ली से बाहर जाने से रोक रहा था हुजूर अब बगावत के काम्याब होने की कोई सुरत नज़र नहीं आती बख्त खांग के साथ जाने में आपको सिवाय तकलीफों के कुछ हाथ नहीं आएगा मेरी मानी आप यहीं रह जाए मैं वाइदा करता हूँ यह अंग्रेजों से मिलकर सब बाते साथ कर दूँगा आप पर कोई आच नहीं आने दूँगा अगले दिन सविरे समराच बहादुशा हुमाईयों के मकबरे में गए बख्त खांग को वही मिलने के लिए बुलाया गया मकबरे के पूर्वी दर्वाजे की तरफ यमुना नदी के किनारे बख्त खांग की फौश पड़ी हुई थी पूर्वी दर्वाजे सही बख्त खांग बहादुशा से मिलने के लिए आया बख्त खांग दिल्ली से निकल कर क्या हम महफूज रह सकेंगे आपका इखबाल बुलंद है दिल्ली को तो छोड़िये मुल्क के तमाम मिलाखों में आप के लिए इज़त है और वहाँ आप महफूज रहेंगे लेकिन इलाही बख्ष तो आप उसकी बातों में मत आईए हुज़ूर वो फिरंग्यों से मिला हुआ है मैंने अपनी फौश तयार कर ली है आप फॉरन निकल चलिए कोई आपका बाल बाका नहीं कर सकता बख्ष खां मुझे तुम पर पूरा यकीन है ठीक है मैं थोड़ी देर में तुम्हारे साथ चलूँगा बख्ष खां के जाते ही इलाही बख्ष फिर पहुँच गया सारे मुलक में फिरंग्यों में मार काट मचा रखी है आज नहीं तो कल आप पर मुसीबते आ जाएंगी मेरी मानिए फिरंग्यों से दोस्ती करने में ही भलाई है हुजूर बुरा बाश्शा अजीब पशोपेश में पढ़ गया अभी इलाही बख्ष अपने दाओं पेच चली रहा था कि बख्थ खां पहुच गया अरे यह फिर यहां तपका हुजूर मैं आपका रिष्टेदार हूं बहला मैं आपसे क्यों दगा करूंगा लेकिन ये बख्थ खां बठान है मुगलूं से अपनी कौम का पुराना बदला चुकाना चाहता है और आपके साथ धोखा करेगा अच्छा तो ठहर अम मजद देख होते बास अभी तेरा फैसले किये देता हूं अरे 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 ठहरो बहादूर ठहरो ये क्या पागलपन है बहादूर मुझे तेरी हर बा कामला तकदीर के हवाले करता हूं मुझ को मेरे हाल पर छोड़ दो और बिसमिल्ला करो हमारी फिक्र मत करो अपने फर्द को अंजाम दो बाश्या की बातें सुनकर बख्थ खां का दिल टूट गया वो करदन नीची करके पूर्वी दर्वाजे से बाहर निकलाया फिर तो इ फौरन कैप्टन हटसन के पास पहुंचा सहाब देर मत कीजिए यहीं मौका है बख्थ खां को बादशाह ने नराज करके भेज़ दिया है आप पश्चिम के दर्वाजे से चलकर फौरन बादशाह को गिरफतार कर लीजिए सहाब फिर इलाही बख्ष लपक कर बादशाह के पास पहुंच गया पीछे पीछे हटसन बहादुशा को गिरफतार करने पहुंचा वो उसे देखकर हैरान रह गया बादशाह ने अब इलाही बख्ष की सारी चाल समझ ली थी उन्होंने नफ्रत से उसकी और देखकर कहा इलाही बख्ष क्या तुमने इसी लिए मुझे बख्ष खां के साथ जाने से रोका कैप्टन हटसन ने समराट बहादुर्शा जफर बेगम जीनत महल और शहजाद जमाबख्ष को गिरफतार कर लिया और उन्हें लाकर लाल किले में गया तर दिया इसके बाद फॉरण ही कंपनी के बड़े अफसरों की मीजिंग ही कैप्टन हटसन और जर्नल विल्सन की राय थी कि समराट बहादुर्शा को फॉरण मार डालना चाहिए लेकिन कंपनी के बड़े अफसरों ने कहा कि इससे देश के हालात और ज़्यादा बिगर सकते हैं इसलिए उन्हें कैदी रखा जाए अधर हुमाईयों के मकबरे में बादशाह के दो बेटे मिर्जा मुगल और मिर्जा अक्तर सुल्तान और पोता अबुबकर अभी मौजूद थे ये लोग तैय नहीं कर पाये थे कि वो किधर जाए इलाही बख्ष को जैसे ही ये बात मालूम हुई तो वो भाग कर कैप्टन हट्सन के पास पहुँचा उसने हट्सन से कहा आप फौरन चलकर बादशाह के बागी दो बेटों और पोतों को गिरफतार कर लिजे वो लोग भागने ही वाले हैं कैप्टन हट्सन तुरंत मकबरे में पहुचा और तीनों शहजादों को गिरफतार कर लिया इलाही बख्ष ने उन्हें उस वक्त यही भरोसा दिलाया कि वो जर्नल विल्सन से उनकी जान बख्षवा देगा अब हट्सन तीनों शहजादों को बग्गी में बिठा कर शहर की ओर ले चला अंग्रेज सैनिक सवार बग्गी को घेर कर चल रहे प्लाए